हे गाइस, आ गया हूँ आप सभी के लिए एक और नई video लेकर के। सो गाइस, अभी आपने जो स्टार्टिंग के प्रीव्यू में देखा, आज मैं आप लोग को इस वाले स्टेटस का ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी कुछ इस टाइप का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो video में एंड तक के बने रहना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो ये वाला स्टेटस क्रिएट करने के लिए हम सिंपली alight motion ऐप का यूज़ करने वाले हैं। अगर आप लोगों के पास alight motion नहीं है तो आप हमारे Telegram channel पर जा करके या तो फिर आप हमारे वेबसाइट पर जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप लोग को alight motion में दो Preset इंपोर्ट करने हैं। देखिए यहाँ पे एक बुकमार्क Preset और एक Shake effect Preset, ठीक है। तो दोनों को इंपोर्ट करने के लिए गाइस आप लोग को सिंपली क्रोम ब्राउजर में या तो फिर गूगल में जाना है और वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को SB Tech Y T search करना है। सर्च करने के बाद फर्स्ट वाले वेबसाइट पे जाना, वहाँ पे आप लोग को जो दोनों Preset है वो इंपोर्ट कर लेना। और अगर आप लोग को Preset इंपोर्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाना, वहाँ पे आप लोग को एक video का Link मिलेगा कि material डाउनलोड कैसे करें, वो video देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा। एंड गाइस Preset इंपोर्ट कर लेने के बाद आप लोग को यहाँ पे alight motion ओपन कर लेना है। और अगर आप लोग को Editing में और भी कुछ प्रॉब्लम आए तो आप मुझे Instagram पर DM करना, मैं वहाँ पे आप लोग का रिप्लाई जरूर से करूंगा। अब यहाँ पे alight motion में आने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग जो बुकमार्क Preset इंपोर्ट की रहोगे इसको ओपन करना है, ठीक है। एंड ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग को तीन लेयर देखने को मिलेगा। तो इन तीनों लेयर्स में आप लोग को सबसे पहले कोई सा भी एक ही फोटो रिप्लेस कर लेना है। तो फोटो रिप्लेस करने के लिए आप लोग को स्टार्टिंग वाले लेयर पे टैप करना है, फिर यहाँ पे कलर एंड फील पे आकर के इस वाले ऑप्शन पे टैप करना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ से उस फोटो को यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिस फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में रहेगा। अगर फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में नहीं है तो आप लोग को सिंपली यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है और कोई सा भी एक फोटो आप लोग को लेना है जो फोटो आप स्टार्टिंग में लगाना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं ये वाला ले लेता हूँ। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप करना है। अब ये जो है नाइन इंटू सिक्सटीन में हो जाता है। अब इसको आप एडजस्ट वगैरह करना चाहो या तो फिर जूम वगैरह करना चाहो तो यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है। यहाँ पे इसको आप स्लाइड वगैरह कर सकते हो, ठीक है। जूम करना चाहो तो यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन से कर सकते हो। अब ये हो जाने के बाद भी आप लोग को इस फोटो को यहाँ पे सेव करना है। तो सेव करने के लिए यहाँ पे टैप करना, करेंट फ्रेम एस पीएनजी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन आएगा, तो सेव पे आप लोग को टैप कर देना है, ठीक है। अब ये जो फोटो है नाइन इंटू सिक्सटीन में सेव हो जाता है। अब इस फोटो को आप लोग को तीनों लेयर में यहाँ पे रिप्लेस करना है। तो रिप्लेस करने के लिए फर्स्ट वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, इस वाले ऑप्शन पे टैप करना। इसके बाद जिस आप लोग को यहाँ पे ऑल के या तो फिर alight motion के फोल्डर पे जाना है। यहाँ पे आप लोग को वो फोटो देखने को मिल जाएगा जो आप नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे, तो वो फोटो आप लोग को सेलेक्ट करना है, then plus पे टैप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा। अब सेकंड लेयर पे टैप करके फिर से कलर एंड फील पे आना है, फिर से यहाँ पे टैप करके उसी फोटो को सेलेक्ट कर लेना है एंड थर्ड लेयर में भी उसी फोटो को यहाँ पे रिप्लेस कर देना है। अब ये हो जाने के बाद भी यहाँ पे आपको इस वाले बुकमार्क पे आ जाना है, तो एरो के ऑप्शन पे टैप करना। अब कोई सा भी दूसरा फोटो आप लोग को यहाँ पे लगाना है, ठीक है। अब प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है। मीडिया में आने के बाद यहाँ पे आप लोग को कोई सा भी दूसरा फोटो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं ये वाला ले लेता हूँ। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन करना है। ये करने के बाद आप लोग को नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना है, तो एरो के ऑप्शन पे टैप करना और फोटो का आगे का पार्ट जो है कट करना है। तो कट करने के लिए इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, ठीक है। फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना है, फिर से कोई सा भी दूसरा फोटो लेना, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना और आगे का पार्ट कट कर देना है। जूम वगैरह करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। अगर साइड भी करना चाहो तो यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आप सब कुछ कर सकते हो। ये हो जाने के बाद फिर से नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे आना, तो एरो पे टैप करना, फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना, नेक्स्ट फोटो लेना, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना, आगे का पार्ट कट कर देना है, फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना, कोई सा भी दूसरा फोटो लेना, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना और आगे का पार्ट कट कर देना है। तो इस तरीके से आप लोग को पूरा लास्ट तक के फोटो ऐड करते जाना है, इसको आप कंप्लीट कर लेना, ठीक है। एंड ये हो जाने के बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद जो आप सेकंड Preset import किए होगे शेक इफेक्ट वाले, इसको आप लोग को ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे वाले सबसे नीचे वाले लेयर पे टैप करना है, फर्स्ट वाले पे, ठीक है। इसके बाद इफेक्ट पे आना और थ्री डॉट पे टैप करके कॉपी इफेक्ट करना है। ये करने के बाद यहाँ से बैक आकर के बुकमार्क Preset ओपन करना है। ये ओपन करने के बाद स्टार्टिंग का तीन लेयर छोड़ना है और यहाँ पे आप लोग जो फोटो लगा रहोगे ना, फर्स्ट वाले पे टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट कर देना है। एक फोटो छोड़ करके नेक्स्ट वाले पे टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट कर देना है, ठीक है। फिर से एक फोटो छोड़ना, नेक्स्ट वाले पे ये वाला अप्लाई करना है, फिर से एक फोटो छोड़ना, नेक्स्ट वाले पे अप्लाई कर देना है, ठीक है। जब ये हो जाएगा फिर यहाँ से बैक आकर के फिर से सेक इफेक्ट ओपन करना है, सेकंड इफेक्ट कॉपी करना, सेकंड वाले फोटो पे टैप करना, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर कॉपी इफेक्ट करना है, फिर यहाँ से बैक आना और बुकमार्क Preset ओपन करना है। ये ओपन करने के बाद यहाँ पे हमने जो एक एक फोटो छोड़ रखा था ना, यहाँ पे आना है आप लोग को। एंड जो हमने छोड़ रखा था उस वाले फोटो पे टैप करना, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट करना है, फिर से एक में लगा करके सेकंड वाला छोड़ रखा था तो इस पे टैप करना, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट कर देना है। एंड इस तरीके से आपको एक एक फोटो में लगाते जाना है। ये जब कंप्लीट हो जाएगा फिर यहाँ से बैक आकर के सेक इफेक्ट ओपन करना है। और अगर आप अपने वीडियो में एच डी आर इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो आप लोग को इन दो लेयर को कॉपी करना होगा, ठीक है। देखिए राउंडेड रेक्टेंगल वन एंड टू को तो कॉपी करने के लिए आप लोग को किसी भी एक पे लॉन्ग प्रेस करना, सेकंड को भी सेलेक्ट करना, इस वाले ऑप्शन पे टैप कर कॉपी टू लेयर करना है। फिर यहाँ से बैक आकर के बुकमार्क Preset ओपन करना है, स्टार्टिंग में ही रहना, इस वाले ऑप्शन पे फिर से टैप करना और पेस्ट टू लेयर कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोनों को फिर से सेलेक्ट करना एंड यहाँ पे लास्ट पे आना है, लास्ट पे आने के बाद इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। एंड ये करने के बाद यहाँ पे जो एच डी आर इफेक्ट है वो भी लग जाता है। ये हो जाने के बाद भी आप लोग का वीडियो जो है पूरा कंप्लीट बन करके रेडी हो जाता है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को ही प्रेस कर लेना एंड कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। अब आप लोग को सिंपली इसको एक्सपोर्ट करना है तो इस वाले ऑप्शन पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। आप लोग का वीडियो जो है गैलरी में सेव हो जाता है। तो चलिएगा इस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।